इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी Megaben plus chewable tablet is a combination medicine that is used in the treatment of parasites and worm infestations in the body यह संक्रमन को ठीक करने के लिए क्रिमियों के खिलाफ लड़ता है Megaben plus chewable tablet is a prescription medicine इसे डॉक्टर की परची के अनुसार लेने की सलाह दी जाती है इसे खाने के साथ या बिना खाय लिया जा सकता है लेकिन बहतर प्रभाव सुनिश्चित करने के लिए इसे एक निश्चित समय पर लिया जाना चाहिए बताय गई डोस से अधिक न लें क्यूंकि ऐसा करने से आपके शरीर पर नुक्सान दायक असर हो सकता है अगर आप एक खुराक लेना भूल जाते हैं तो याद आने पर इसे तुरंट लें अगर आप बहतर महसूस कर रहे हैं तो भी इलाज का कोज पूरा किया जाना चाहिए इलाज को अचानक से बंद करना दवा की क्षमता पर असर डाल सकता है इस दवा के कुछ आम साइड एफेक्ट में मिचली आना, उल्टी, डायर्या, यानि की दस्ट, पेट फूलना आदी शामिल है अगर इन में से कोई भी साइड एफेक्ट बढ़ जाते हैं तो आपको तुरंट अपने डॉक्टर से परामर्ष करना चाहिए अगर आपको किसी अलजिक रियेक्शन, यानि की चिकते, खुजली, सूजन, सांस फूलना, आदिक का अनुभव होता है तो आपको तुरंट चिकित सकिया मदद लेनी चाहिए इस दवा को लेने से पहले, अगर आप किसी भी स्वास्थ समस्या के लिए कोई दवा ले रहे हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्ष करना चाहिए शराब पीने से बचें क्योंकि इस दवा से अत्यधिक बेहोशी हो सकती है आमतोर पर यह आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को प्रभावित नहीं करता है लेकिन यदि आपको नींद आ रही है या चक्कर आ रही है तो आपको ड्राइव नहीं करना चाहिए ठीक होने की रफतार बढ़ाने के लिए आपको पर्यापत आराम करना चाहिए साथ ही सेहत के लिए अच्छा आहार भी लेना चाहिए और खुब सारा पानी पीना चाहिए आपके शरीर पर इस दवा के असर को जानने के लिए आपका डॉक्टर कुछ लेबोरेटरी और डाइगनॉस्टिक टेस्ट के लिए कह सकता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद